Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में इस कंक्लूजन को समझेंगे। कंक्लूजन मैंने यहाँ पे सॉल्व कर रखा है, आपके सामने है। तो चलिए एक बार कंक्लूजन पढ़ते हैं। स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे? All harmonies are instruments, all instruments are flutes. और कंक्लूजन है यहाँ पे all flutes are instruments and second क्या, all harmonies are flute flutes. ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि स्टेटमेंट है ऑल हार्मोनीज आर इंस्ट्रूमेंट, जो हारमोनी है, हारमोनियम मोनियम्स है, जो सभी है वो क्या है, इंस्ट्रूमेंट है। तो मैं यहाँ पे हारमोनियम का एक एच का एक सर्कल बनाता हूँ और उसको किसके अंदर बना देता हूँ, इंस्ट्रूमेंट के। हारमोनी हारमोनियम को मैं एच से रिप्रेजेंट करता हूँ, इंस्ट्रूमेंट को आई से करता हूँ। तो आई का जो सर्कल है आप देख सकते हो बीच में यहाँ पे, उसी के अंदर मैंने एच का सर्कल बना दिया। और सेकंड स्टेटमेंट क्या है, ऑल इंस्ट्रूमेंट्स आर flutes. तो जो ऑल इंस्ट्रूमेंट है उसका एक flutes का मैंने बड़ा सर्कल बना दिया जिसमें इंस्ट्रूमेंट वाला सर्कल भी समा जाए। ठीक है, देख सकते हो तीनों सर्कल आपके सामने है, जो कि इनकी स्टेटमेंट स्टेटमेंट के हिसाब से मैंने ये सर्कल बना लिए। अगर आपने ये सर्कल सही से बना ली तो आपका क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो कंक्लूजन वन क्या है, ऑल flutes आर इंस्ट्रूमेंट्स. तो जो सभी flutes हैं वो इंस्ट्रूमेंट है। तो आप देखो इन सर्कल में जो flutes है उनका सर्कल तो बड़ा है, जो इंस्ट्रूमेंट है वो तो छोटा है, जबकि ऑल इंस्ट्रूमेंट है flutes, बट ऑल flutes तो इंस्ट्रूमेंट नहीं है। तो ये हो जाता हमारा गलत। और सेकंड क्या है इनका conclusion, all harmonies harmoniums are flutes. तो ऑल harmoniums आर flutes है, हाँ है, क्योंकि flutes का तो सबसे बड़ा सर्कल है, उसमें ये इंस्ट्रूमेंट का सर्कल भी आ रहा है, उसी में हारमोनियम का सर्कल भी आ रहा है, तो सभी हारमोनी तो उसी सर्कल में आ रहे हैं, तो ये हो जाता है सही। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा आ जाता है, क्या आ जाता है, फाइव, जिसका है ओनली कंक्लूजन टू फॉलो। तो उम्मीद है दोस्तों समझ आ गया होगा। इसी टाइप का अगर आपके पास कोई और क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के टाइप करके भेज सकते हो, मैं वीडियो बना के लिंक शेयर कर दूंगा आपके साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।